हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 2.2 का Question number 7। तो Question number 7 हमारा किस तरह से मैच दी फॉलोइंग, यहाँ पे तीन हमें स्टेटमेंट दे रखे हैं और हमें क्या करना है, इसको मैच कराना है। अब यहाँ पे देखो पहला वाला क्या है, 425 इंटू 136, इसको हमने क्या लिख लिया, 425 हमने ऐसे ही लिखा, और यहाँ पे 136 को हमने अलग अलग लिख लिया, 100 लिखा, फिर 30 लिखा और फिर 6 लिखा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये देखो मल्टीप्लिकेशन है और अंदर हमारा क्या किया हमने, एडिशन किया, यानी इसको हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया तीन नंबर्स में। तो यहाँ पे ये क्या हो गया हमारा, distributivity of multiplication over addition. तो इसका मैचिंग क्या होगा हमारा, इस तरह से ये सी पे मैच करेगा। अब यहाँ पे देखो ये क्या है, two into forty nine into fifty, और इधर क्या है हमारा two into fifty into forty nine, two की पोजीशन सेम है। यहाँ पे 49 और 50 को हमने क्या किया, इंटरचेंज कर दिया, यानी कम्यूट करा दिया। तो यहाँ पे कौन सी प्रॉपर्टी यूज हुई, कम्यूटेटिविटी की, लेकिन यहाँ पे बीच में क्या है, मल्टीप्लिकेशन है, तो यहाँ पे कम्यूटेटिविटी अंडर मल्टीप्लिकेशन। तो इसका जो मैच होगा वो क्या होगा, ए से। तो अब हमें एक का मैच मिल गया, दूसरे का मैच मिल गया, तो तीसरा हमारा कहाँ मैच करेगा, इस पे मैच करेगा। और देख भी लेते हैं, यहाँ पे 80 की पोजीशन सेम है, यहाँ पे 2005 है और यहाँ पे 20 है, यहाँ पे पहले 20 है और बाद में 2005 है। तो यहाँ पे भी हमारी कम्यूटेटिविटी हुई, लेकिन यहाँ पे कैसी कम्यूटेटिविटी हुई है, कम्यूटेटिविटी अंडर एडिशन। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए बस इतना ही।